RKRStudy ctet point YouTube channel पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। इससे पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने डिसलेक्सिया के बारे में अध्ययन किया था। इस वीडियो में हम लोग डिसग्राफिया के बारे में अध्ययन करेंगे, जो कि हमारा सीटेट और टेट जैसे एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। मैं rajan kumar raushan स्वागत करता हूं आप सभी को अपने YouTube channel RKRStudy ctet point पे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग किन किन चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि डिसग्राफिया क्या होता है, फिर जानेंगे कि डिसग्राफिया की परिभाषा क्या है, यानी डिसग्राफिया को हम लोग किस तरह से परिभाषित करेंगे, और लास्ट में हम लोग जानेंगे कि डिसग्राफिया के लक्षण क्या होते हैं, यानी इस बीमारी से ग्रसित बालक के क्या-क्या लक्षण होते हैं, क्या-क्या पहचान होती है, इसके बारे में जानने का भी प्रयास करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसको लास्ट तक देखिएगा, आपको एक भी चीज़ यहाँ पर जो है बाकी नहीं रह जाएगी, सारी चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले कि डिसग्राफिया जो है वो होता क्या है, डिसग्राफिया क्या होता है। तो डिसग्राफिया क्या है कि यह भी एक अधिगम संबंधी अक्षमता ही है, विकार ही है, ठीक है। डिसग्राफिया क्या है कि यह भी अधिगम संबंधी अक्षमता है, एक विकलांगता है, एक विकार है। इसमें क्या होता है कि बच्चे को लेखन संबंधी विकार आ जाती है, ठीक है। देखिए बहुत सारे अधिगम विकार हैं और सबका अलग अलग नाम भी दिया गया है। तो लेखन संबंधी जो भी विकार होंगे वे सारे के सारे आएंगे किसमें, डिसग्राफिया के अंतर्गत। इसमें बच्चे को क्या है कि लिखने में परेशानी आएगी, लेखन संबंधी विकार यहाँ पे उत्पन्न हो जाती है। तो देखिए इसमें क्या होता है डिसग्राफिया में कि डिसग्राफिया से प्रभावित छात्रों को लेखन संबंधी सभी कौशलों में कठिनाई होने लगती है, यानी लेखन संबंधी जितने भी कौशल हैं सारे कौशल में डिसग्राफिया से प्रभावित जो भी छात्र रहेंगे उसको क्या है कि कठिनाइयाँ उत्पन्न हो जाएगी, समस्या आ जाएगी, प्रॉब्लम आ जाएगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे सब किस प्रकार की समस्या आती है बच्चे को डिसग्राफिया के अंतर्गत। तो डिसग्राफिया से प्रभावित छात्रों को बालकों में लिखने संबंधी अक्षमता पाई जाती है, अक्षमता पाई जाती है, प्रॉब्लम पाई जाती है, समस्या पाई जाती है। किससे संबंधित, तो लिखने से संबंधित, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि इसमें बच्चा ठीक से नहीं लिख पाता है या उसकी लिखावट ठीक नहीं हो पाती है, बच्चे ठीक से लिख भी नहीं पाएगा या फिर उसकी लिखावट ठीक नहीं हो पाएगी, दोनों चीज़ ही एक ही है, ठीक है। तो इस प्रकार की जो समस्या होती है यह हमारे डिसग्राफिया के अंतर्गत देखने को मिलता है। तो डिसग्राफिया में क्या होता है कि बालक के लेखन कौशल जैसे हस्त लेखन हो गया, स्पेलिंग, श्रुति लेख इत्यादि को प्रभावित करता है। यह जो डिसग्राफिया है यह बालक को किन किन चीज़ों को प्रभावित करता है, तो लेखन कौशल जैसे कि इसमें आते हैं हस्तलेखन, स्पेलिंग, श्रुति लेख इत्यादि जो भी यहाँ पर कौशल है सारे को ये प्रभावित करते हैं। बच्चे सुन के नहीं लिख पाएंगे, हस्तलेख मतलब हाथ से जो बच्चे लिखते हैं वो ढंग से नहीं लिख पाएंगे, श्रुति लेख यानी कि बच्चे जो सुन के जो लिखते हैं ये भी नहीं कर पाएंगे। इस प्रकार की जो भी समस्या आएगी वो हमारे डिसग्राफिया के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर डिसग्राफिया के लक्षण के बारे में यहाँ पर हम लोग जानेंगे। डिसग्राफिया के लक्षण को यहाँ पर जानते हैं, ठीक है। डिसग्राफिया के लक्षण, ठीक है, इसको यहाँ पर जानने का हम लोग यहाँ पे प्रयास करते हैं। एक एक लक्षण को देखते हैं कि डिसग्राफिया से प्रभावित बच्चे में किस प्रकार के लक्षण दिखाई देने लगते हैं। तो सबसे पहला लक्षण है हमारा कि इससे प्रभावित बालक में लेखन जैसे लेखन कौशल निम्न होता है, यानी लिखने का जो कौशल होता है वो निम्न स्तरीय होता है।
इससे प्रभावित डिसग्राफिया से संबंधित जो भी बच्चे प्रभावित रहेंगे, ग्रसित रहेंगे, उस बच्चे में लेखन कौशल जो है वो निम्न स्तरीय रहेगा, एकदम नीचे क्वालिटी का रहेगा, ठीक है। आगे देखते हैं कि बालक जो है श्रुति लेख यानी सुनकर लिखने में असमर्थ होता है। शिक्षक कुछ बोलते हैं और कहते हैं बच्चे को लिखो, तो या उस उस क्रियाकलाप को कहा जाता है श्रुति लेख, ठीक है, यानी कि सुनकर लिखने वाली क्रियाकलाप। तो इसमें क्या होता है कि बच्चे असमर्थ होते हैं, बच्चे सुनेंगे लेकिन लिख नहीं पाएंगे, वहाँ पे अच्छे से लिख नहीं पाते हैं, इसमें असमर्थ होते हैं। तो ये हमारा डिसग्राफिया का लक्षण होता है। आगे जो इसका लक्षण है वो कुछ इस प्रकार से है कि बालक लिखते समय हाथ की उंगलियां और पेंसिल का समायोजन समायोजन जो है सही ढंग से नहीं कर पाता है। जैसे हाथ की उंगली से पेंसिल को किस प्रकार से पकड़ा जाता है, पकड़ने का एक तरीका होता है, उसमें समायोजन बच्चे नहीं कर पाते हैं, वो कुछ अटपटा ढंग से पेंसिल को पकड़ते हैं, जिससे उसको इस प्रकार की समस्या उत्पन्न हो जाती है, लिखने में यहाँ पर समस्या आ जाती है। यह भी डिसग्राफिया का एक लक्षण ही है। आगे है कि बालक लिखते समय शब्दों, वाक्य एवं पैराग्राफ को अलग अलग सही ढंग से नहीं दर्शाता है। लिखने संबंधी ये कौशल होता है कि लेखन कौशल में आता है कि सही वाक्य कहाँ पे किस तरह से पैराग्राफ छोड़ना है, कहाँ पे किस तरह से चीज़ों को एडजस्ट करना है, ये सारे चीज़ आते हैं हमारे लेखन कौशल के अंतर्गत। लेकिन क्या है कि बालक लिखते समय शब्दों, वाक्य एवं पैराग्राफ को सही सही ढंग से नहीं दर्शा पाता है। ये हमारा लेखन संबंधी विकार है और ये विकार जो है वह डिसग्राफिया के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं कि इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि लेखन संबंधी सभी कौशल जो है डिसग्राफिया से प्रभावित होती है। यानी डिसग्राफिया के लक्षण में आएंगे कि बच्चे को लिखने संबंधी जो भी समस्या आपको दिख रही है कि बच्चे लिखने में किसी भी प्रकार से असमर्थ आपको नजर आ रहे हैं, कोई भी बच्चा, तो आप उसको कह सकते हैं कि यह बच्चा जो है डिसग्राफिया से ग्रसित है, डिसग्राफिया का शिकार है, ठीक है। तो बहुत ही छोटा सा वीडियो था, मैं उम्मीद करूंगा कि यह आपको अच्छे से समझ में आई होगी डिसग्राफिया टॉपिक। मैं इसको समझाने का बहुत ही एकदम सरल भाषा में प्रयास किया हूं और उम्मीद करता हूं कि आप लोग सही ढंग से अच्छे से समझे भी होंगे। तो RKstudy ctet point के साथ आप बने रहेंगे। ये जो यूट्यूब चैनल है यहाँ पे आपको समय समय पर अच्छे अच्छे वीडियो यहाँ पर उपलब्ध कराई जाएगी, इसीलिए आप इसके साथ हमेशा जुड़े रहेंगे। फिर मिलते हैं नए एक और टॉपिक के साथ मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप देखते रहिए RKstudy ctet point YouTube channel को। धन्यवाद।